इक्षा मंत्री, देमान राजनाच सेंजी, डीजी एन्सीसी, शिक्षगाण, अतिदीगाण, बेरे अंत्री मंत्री परिश्चत के सभी अन्य साथी, अन्य अतिदीगाण, गनतंत्र दिवस की परेड में सामिल हो रहे हैं, विभिन आर्टिस्ट, एन्सीसी, और एन्साइस के मेरे युवां साथियों, मैं देख रहाता आज, पहली बार, देता जी की विश्प्रिशा में, इतने सारे बाल अवतार, प्रधान मंत्री आवास पर आए, मैं सब से पहले, आप सब को सैल्यूट करता हूँ, जयहीन का मंत्र, हर बार हमें प्रेणा देता है, साथियों, बीते कुछ हप्तों में, जिवां साथियों समझे, बार-बार मिलने का अउसर मिला, महिना बर पहले, हमने वीर बाल दिवस मनाया, हमें वीर साथ जादों के शावरिया, और बरिदान को नमन करने का आउसर मिला, उसके बाद, करनाटका में, डेशनल यूद फैस्टिवल में शामिल हुआ, उसके दो दिन बाद, देश के युवागनी वीरों से बात्तित हुई, फिर यूपी में, खेल महाकूम के एक कारकम में, दुआ खेलाडियों से समवाद हुआ, और इसके बाद मुझे आज, समसद में और फिर प्रधान नदरी निवास पर, नोई और लीडर कारकम में, शामिल देश भर के विद्यार्थियों से मिलने काउसर मिला, कल ही राष्ट्रिय बाल, पुरस्कार जीतने वाले, देश के होनहार बच्चों से मुलाकात हुई, आज आप सबसे इस विशे, इस कारकम में मुलाकात हो रही है, कुछी दिन बात, मैं परिक्षा पे चर्चा, इसके माद्यम से देश भर के लाको युआओं, कुछी द्यार्थियों के साथ समवाद करने वाला हूँ, हर वर्ष की भाती इस बार भी, NCC के कारकम का हिस्सा बनने का आउसर, मुझे मिलने वाला है, साथ यह युवा समवाद, दो करणों से मेरे लिए विशेश महत्व का होता है, एक तो इसलिए, क्योंकि युवाओं में उर्जा होती है, ताजगी होती है, जोश होता है, जुनून होता है, नयापन होता है, आपके माध्यम से सारी सकारत पकता, कुझे निरंतर प्रेरीद करते रहती हैं, दिन रात मेहनत करने के लिए प्रोचाइद करती हैं, दूसरा आप सभी आज्ञादी के इस अमरित काल में देश की आकांख्षा देश के सपनों का प्रतिनिदित्व करते हैं विख्सीद भारत के सबसे बड़ी लाभारती भी आप होने वाले हैं और इसके निर्मार्ण की सबसे बड़ी जिम्मेदारी भी आपके कंदों पर है जिस प्रकार अलग-अलग कारकम में युवाओं की भागेदारी बढ़ रही है वो उद्शाइद करने वाली है पराक्रम दीवस पर एक बड़े संदेश के साथ आयोजीत प्रतियोगीताओं में आप जैसे बच्चों की भागेदारी इसी का ही उद्शाण ऐसे कितने ही आयोजन अमृत महोसव से जुड़े कारकम और प्रतियोगीताओं देश में लगातार हो रही है लाखो करोड युवाई इन से जुड़ रहे हैं कि कम आयोँ में देश के लिए बड़े सपने और समर्पन का प्रतीक है मैं इस बात का सबूत है कि भारत की वपिड़ी देश की जिम्मेदारियों के लिए तयार भी है और अपना दाईत्व लिभाने के लिए तत्पत भी है मैं इन कविता, ड्रॉइंग, ड्रेसिंग और ऐसे राइटिंग की इन प्रतिकी उगेता हूँ मैं जीतने वाले सभी युवकों को भी बहुत-बहुत बधाई देता हूँ हर बार की तरह बड़ी संख्या में हमारे एनसीसी और अनेसेस की गड़ेट्स विभिन आर्टिस्ट गनतंत्र दिवस के परेड़ में शामिर होने जा रहे हैं आप सबको मेरी बहुत-बहुत शुबकामनाए हैं साथ यह एनसीसी और अनेसेस ऐसे संगड़न है जो युवापीडी को राष्टिय लक्षों से राष्टिय सरोकारों से जोडते हैं कोरोन अकाल में किस प्रकार एनसीसी और एनसेस के वॉलिंटर्स ने देश के सामर्त को बढ़ाया यह पूरे देश ने अनुभव किया है इसलिए सरकार का भी यह निरंतर प्रयास रहा है कि इन संगड़नों को प्रुच्छाइद किया जाए इनका विस्तार किया जाए अब जैसे हमारे सिमावर्ती और सागर्तट पर बसे जीलों में अनेग प्रकार की चुनवतियां आती रहती है इन से निपटने के लिए भी सरकार आप जैसे हिवाओं को तायार कर रही है देश के दरजनों ऐसे जीलों में एन सी सी का विशेश प्रोग्रेम चुनाया जा रहा है आर्मी नेवी और एरफोस के माद्यम से विशेश ट्रेनिंग दी जा रही है इसे युवाँ साथी बविशी के लिए भी तयार होंगे और जरुरत पढ़ने पर फस्रिस्पोंडर की भूमी का भी निबा सकते है आप तो हम βाप्रेंट बॉर्डर एरिया प्रोग्रम पर भी काम कर रहे है इसके तहरत बॉर्डर के गाऊं का विकास किया जा रहा है वहां हर परकार के इस्विधायفक्सित की जा रही है प्रयास यही है रहना पसंद करें वहीं सिख्षा और रोजगार के बैस्तर एफसर बने साथियों सरकार के इन पैयासों के बीच आपको अपने जीवन में एक बात जुरूर काम आएगी आप जब जीवन के कुछ बैस्तर करते हैं कोई सफलता हासिल करते हैं तो उसके पीशे आपके साथ साथ आपके माता पित आपके परिवार की भी बहुत बड़ी भूमिका होती है उसमें आपके टीचर्स की स्कूल किया और आपके दोस्तों की भी बड़ी भूमिका होती है यानि आपको सबका साथ मिल उस वही प्रगेजी का कारण होता है सबने आपकी ख्रमता और फैस्टलों पर विश्वास किया होगा सब आपके प्रयास में शामिल हुए होगे और आज जब आप गंतंत्र दिवेश की परेड में शामिल हो रहे हैं इससे आपके परिवार, स्कूल, कॉलेज और इलाके का भी सम्मान बढ़ा है यानि हमारी सबलता है अकेले हमारे प्रयासों से नहीं आती और हमारी सबलता है कभी अकेले हमारी नहीं होती यही नजरिया आपको आपके जीवन में समाज और देश को लेकर भी रखना है जिस भी खेत्र में आपकी रूची होगी आपको उसमें आगे बढ़ना है लेकिन लक्ष ताय पहुंचने के लिए आपको बहुत सारे लोगों को अपने साथ लेना होगा आपको टिम स्पिरिट से काम करना होगा इसलिए जब आप अपने लक्षों को अपने गोल्स को देश के गोल्स के साथ जोड़ कर देखेंगे आपकी सफलता का दायरा विस्तृत हो जाएगा आपकी सफलता को दुनिया भारत की सफलता के रुप में देखेगी डॉक्टर एपीजे अब्दूर कलाम ओमी जांगिर भाबा और डॉक्टर सिवी रमन जैसे वहिजानी को या फिर मेजर द्यांचन से लेकर आज के बड़े खिलाडियों तक इन्होंने अपने जीवन में जो काम किये जो मुकाम हासिल किये पूरा विश्व उन्हें भारत के सफलता के रुप में देखता है और उसे भी आगे दुनिया भारत के इन सफलताओं में अपने लिए नए भविश्व को देखती है यानि आइतिहासिक सफलताओं वो होती हैं जो पुरी मानुता के विकास की सीडिया बन जाए यही सबका प्रयास की भावना की अथली ताकत है साथियों आज आप जिस कालखंड में है उसकी और एक विशेस बाब है हाद देश में युवाओं के जीतने नए अवसर है वो अभुत्पूर है हाद देश, स्टार्ट अप इंडिया, मेक इन इंडिया और आप मनिर्भर भारत जैसे अभियान चला रहा है स्पेस सेक्टर से लेकर, एंवार्मेंट और क्लाइमेट से लेकर उससे साथ जुड़ी वी चलेंजिस तक हाद आज पूरी दुनिया के भविश्य के लिए काम कर रहा है अर्टिविशल इंटलिजेंस, मशिन लर्निंग और वर्चुल रियालिटी जैसी फिचरिस्टिक फील्स में देश पूर्ट पर है स्पॉर्ट्स और क्रिटिविटी के लिए देश एक अच्छा एकोसिस्टिम तयार कर चुका है आपको इसका हिस्सा बनना है आपको और आपका अंसीन पोसिबिलिटीज को सच करना है अंटज एरिया को एस्प्लोर करना है और अन इमेजिन सोलुशन को खोजना है साथ्यों पविश्य के बड़े लक्ष और बड़े संकल्प यह हमारे लिए बहुत जरूरी है लेकिन साथ ही हमें वर्तमान की छोटी बड़ी प्रात्मिक्ताओं को भी उतना ही महत्वत देना होगा इसलिए मेरा आप सभी चागर होगा क्या देश्ट में हो रहे हैं इस हर बड़लाव से परिटित रहे देश्ट में जो नए नए अभियान चलाए जा रहे हैं आप उनमें भागिदारी करें स्वच्छ भारत अभियान का हुदार हमारे सामने हैं आप युवाओं को इसे अपने जीवन का मिशन बनाना चाहिए आपके पास क्रियेटिविटी भी है और जोश भी है आप संकल पर ले सकते हैं हम हमारे दोस्तों के एक टीम बना कर अपने महले को अपने गाउँ शहर कजबे को स्वच्छ बनाने के लिए निरंतर काम करते रहेंगे जब आप स्वच्छता के लिए बाहर निकलेंगे तो बड़े लोगों पर उसका जादा प्रभाव पड़ेगा इसी तरह अमरित महोसों में आप स्वतंतरता सेनानियों से जुड़ी कम से कम एक किताब पढ़ने का संकल जरूर लीजिए आप में से कई लोग कवीता और कहानी लिखेंगे ब्लॉगिंग करने जैसे कामों में भी इंटरेस्ट रखते होंगे आजादी के लड़ाई और किसी स्वाधिंता सेनानी के जीवन पर ऐसा कोई क्रेटिव काम करिए आप अपने स्कूल को भी इस विशेपर कारकम और प्रतियोगिता कराने के लिए कह सकते हैं आप सब के जीलों में पच्चतर अमर्द सरोवर भी बनाये जा रहे हैं आप अपने पड़ोस के अमर्त सरोवर में अपने दोस्तों के साथ मिलकर बहुत योगदान दे सकते हैं जैसे कि अमर्त सरोवर के पांद वृक्षा रुपन कर सकते हैं उसके रखरखाओं के लिए लोगों को जागुरू करने के लिए को रेली इनिकाल सकते हैं देश में चल रहे फिट इंडिया मुमेंट के बारे में भी आपने जुरूर सुना होगा युवाओं के लिए तो भहुत आकर्सित करने वाला अभ्यान है आप खुद तो इससे जुड़े ही सासी अपने घर वालों को भी जुरूर जुड़े ही आपके घर में रोज शुबर थोड़ी देश सब लोग मिलकर योग करे आप एस संस्कृति घर में शुरू कर सकते हैं आपने सुना होगा इस सान हमारा भारत जी-ट्विंटी के दिश्टा भी कर रहा है यह भारत के लिए एक बड़ा अफसर है आप इसके बारे में भी जरूर पढ़ें स्कूल कॉलेज में भी इससे जुड़ी चर्चा करें सात्य इस समय देश अपनी विरासत पर गर्व और गुलामी की मानसिक्ता इसे मुक्ति के संकल्प लेकर आगे बढ़ रहा है यह संकल्प भी देश की विवाओं के लिए एक जिम्मेदारी है हमारी विरासत को भविश के लिए साहज ने और समार ने की जिम्मेदारी आपकी है कि काम आप तब कर पाएंगे जब आप देश की विरासत को जानेंगे समझेंगे विरास्वजाव है कि आप जब गुमने जाएं तो हेरिटेज साइट पर भी जुरूर जाएं उन्हें देखे जाने आप युवा है आपके लिए बविश्के वीजन के निर्मार का समय है आप नए विचारों का नए मानदर्लों के अंदिर माता है आप नए भारत के लिए नए रास्ते बनाने वाले लोग है बुझे विश्वाफ हैं आप हमेशा की तरह देश की अपेक्षाओं और देश की आकांशाओं पर खरा उतरेंगे आप सभी को एक बार फिर बहुत-बहुत शुब कामना है धन्यवाद